Hi Hello लो भीडियो ह Sci-cabled ऽो आज के इस वीडियो मैं करने वाले सद्टम इसमें ठोबन कोश्चिन होंगे और बहुत ही इंपॉर्टन important ओफ दक तोस्इन आज का पहला कोश्चेन है जिसमें प्लस b का जो magnitude 5ricanes शो करना कि यह वैक्टर और यह वैक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है यानि कि इसका डॉट प्रोड़क्ट आपको जीरो के एकवल प्रूफ करना होगा था जो आपके पास गीवन उसको पहले लो आपके पास दे रहा है का एक्टर प्लस बी वैक्टर का मैगनिटूड इसकोल टू एक्टर का मैगनिटूड फिर क्या करो स्क्वारिंग बोथ साइड स्क्वारिंग बोथ साइड दूनों तरफ स्क्वारिंग करेंगे तो क्या आजाएगा A vector plus B vector के magnitude का square A vector के magnitude का square तो यह हो जाएगा A के magnitude का square magnitude को या तो आप ऐसे लिखे या फिर सिर्फ A लिख दीजिए magnitude को रिनोट करता है या ने किसी vector के arrow को हटा दिजिए तबी magnitude या फिर mode लगा दे तबी magnitude तो मैं direct लिक रहा हूँ A square plus B के magnitude का square plus 2 dot B vector मैंने लगा दिया स्कूर प्लस B स्कूर प्लस टू एधर वह जागा एक एक के मैगनिट्वुट का स्कूर यह जागा तो इस से तो यह स्कूर ठी हो जागा तो यह b एस्क्वाइर प्लस 2 vectr dåpt B वाक्टर इव को फिद B के magnitude के square को हम लिख सकते हैं B vector dot B vector क्या होता है A के magnitude का square तो हम B के magnitude के square को लिख सकते है B vector dot B vector plus 2 A vector dot B vector is equal to 0 फिर इस दोनों में से हम क्या करते है B vector क्या ले लेते है common तो B vector जब हम common लेंगे तो क्या जाए देखिए हमारे पास B vector अगर common लेंगे तो यह आजाएगा B dot अंदर क्या बचेगा B vector plus में 2 A vector is equal to क्या हो गया 0 देखिए इस दो vector का dot product क्या गया 0 इसका मतलब B vector perpendicular होगा 2 A vector plus B vector क्योंकि दो वेक्टर का dot product अगर 0 होता है तो वह दोनों वेक्टर क्या होता है एक दूसरे के perpendicular देखिए next question में हमें बोला है A vector B vector दे रहा है और बोला A vector plus B vector और A vector minus B vector एक दूसरे के perpendicular है तो lambda क्या होगा आपको याद रखना होगा कि दो वेक्टर अगर perpendicular है तो उसका dot product जो होगा वो क्या होगा 0 A vector plus B vector dot A vector minus B vector किसके equal हैगा 0 के तो A plus B करते हैं तो A plus B करेंगे तो six I cap इसमें इसको जोड़ी है minus का two J cap इसमें add किजिए seven plus lambda K cap यह आगया हमारा A plus B अब इसका dot करना हमें किसके साथ A minus B इसमें इसको minus किजिए minus four I cap इसमें इसको minus किजिए zero J cap इसमें से इसको minus किजिए seven minus lambda K cap और इसका dot product क्या हैगा zero dot product करते है six को इससे multiply करेंगे minus 24 इसको इससे करेंगे zero इसको इससे multiply करेंगे seven plus lambda into seven minus lambda is equal to zero यह इधर चला जाएगा A plus B into A minus B seven square minus lambda square is equal to 24 यह हो जाएगा 49 आड़ी दरा के minus 24 is equal to lambda square तो lambda square की value आ गए 25 तो lambda की value आ जाएगी plus minus five यह आपका answer होगा देखिए next question हमारे पास जिसमें बोला है यह काफी important question है काफी बार आया हो एक्दाम में A vector, B vector और C vector दे रखार आपको ऐसा vector D निकालना है जो A और B दोनों के perpendicular हो और C के साथ dot product उसका कितना 18 तो हम सब जानते हैं A और B के perpendicular जो होता वो होता A cross B vector यानि अगर A vector है और यह B vector है तो इसका cross product क्या होगा यह marker उपर हो जाएगा A cross B थम उपर गया यह marker होगा A cross B यानि A cross B vector A के भी perpendicular होता है और B के भी perpendicular होता है तो इतना तो पता चल गया कि हमारा जो D vector है वो A cross B के along होगा लेकिन यह नहीं पता मैगनिटूट कितना होगा जरूरी थो एक trzy A cross B जतना ही magnitude होगा तो कुछ constonaley में K भी लगा देता है ह। हमें K बाद में निकालना होगा तो पहले हम A cross B निकाल लेते है यह नहीन पता है एक डेक्स एक्रास B जतना ही magnitude ह chauff दा doubt is यह लिए जाएगा A cross B कि अच्छा नहीं लगड़ा है इसे लेमडा ले लेते हैं तो यह हो जाएगा I cap यह हो जाएगा for 28 plus में 40 हो जाएगा 32 minus J cap यह जाएगा 7 minus 61 हो जाएगा अब plus में K cap और यह हो जाएगा हमारे पस minus का 2 अब minus का minus का 14 तो A cross B तो आ गया हमारा 32 I cap minus J cap minus 14 K cap तो जो D vector है वो क्या हो जाएगा लेमडा time A cross B यानिके 32 lambda I cap minus lambda J cap minus 14 lambda K cap अब इसका C के साथ dot product वो 18 K equal है तो हम क्या निकालेंगे C इसको equation 1 ले ले तो यह हमारा answer आएगा C dot D किसके equal देना का 18 तो C का D के साथ dot product करते हैं तो इसको 2 से multiply किजे 64 lambda और इसको multiply किजे 1 minus 1 से तो plus का lambda इसको इससे किजे तो minus का 56 lambda is equal to कितना देना का 18 यह कितना हो जाएगा हमारे पास यह हो जाएगा 8 lambda प्लस 9 lambda जाएगा 9 lambda is equal to 18 तो lambda की value कि आगे 2 इससे किसमें put कर देंगे put in equation number 1 तो हमारा required vector आजाएगा D vector 64 I cap minus 2 J cap minus 28 K cap यह हमारा answer होगा देखिए next question में हमें क्या वो लगया है next question में बोला दा टू एड्जेसेंट साइड आफ पैडलेलोग्राम अर दिस एंडिस फाइंड दोनों वैक्टर का जो resultant होगा वही इसके diagonal के according जाएगा तो जो आर वैक्टर होता है resultant vector यह a vector plus b vector होता है तो जो diagonal के along जो वैक्टर है वो आर वैक्टर है तो आर वैक्टर किसके एकोल हो जाएगा a vector plus b vector यह दोनों को add कर देते तो कितना जाएगा यह three i cap इसमें इसके जोड़ देंगे तो कितना जाएगा six j cap इसमें इसको add करेंगे तो प्लेस का two k cap यह तो diagonal के along vector आगे बट उसका हमें क्या निकालना है unit vector तो unit vector निकाल लेते आर कैप किसके एकोल हो जाएगा आर वैक्टर अपॉन में आर वैक्टर का magnitude तो three i cap minus six j cap प्लेस two k सब्सक्राइब निकालने का बहुत ही आसान सा फॉर्मूला होता है adjacent side जो है उसका cross product करके हमें क्याले लेना उसका magnitude तो पहले हम निकाल लेते हैं ए वैक्टर cross b वैक्टर क्या होगा यह i j और यह k तो a का coefficient कितना है two minus four five और b का coefficient कितना है one minus two minus three अब इसका cross product कर लेते हैं तो i cap यह अट जाएगा minus plus का 12 और plus का 10 यानिके 22 minus j cap यह हटा देंगे तो minus का six और minus का five minus का 11 अब plus k cap इसे हटा देजे ही हो जाएगा minus का four अब plus का four यह तो zero यह हो जाएगा यहां पर zero ही हो जाएगा zero k cap तो यहां से हमारे पास आ गया a vector cross b vector 22 i cap plus 11 j cap plus zero k cap इसका हमें क्या निकलना है magnitude तो magnitude कितना हो जाएगा under root of 22 का square हो जाएगा 484 और 11 का score हो जाएगा 121 तो अंसर कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 605 यह हमारा एरिया होगा देखिए next question में हमें क्या बोला है the scalar product यानि के dot product of this vector यानि a vector with unit vector along sum of this यानि के a vector और इसके sum का जो unit vector आएगा उसका dot product किसके equal है one k तो lambda निकालना है तो पहले हम a vector तो हमारे पास है तो a vector हो गया हमारे पास i cap plus j cap plus k cap अब निकालते हैं इसका sum यानि s vector लिख देते हैं s for sum दोनों को add करके तो क्या जाएगा यह two plus lambda i cap इसमें add करेंगे तो six j cap इसमें add करेंगे तो minus two k अब देखिए according to question according to question क्या बोला गया है इसका dot product नहीं इसका unit vector का dot product यानि क्या हमें निकालना पर एगा a vector dot s cap यह one k equal है देख लिखा हुआ है यह vector with unit vector along sum of this यानि इसके sum का unit vector और उसका scalar product किसके equal है one k equal है फिरते बता देता हूं कि a vector का इसके sum k unit vector के साथ जो dot product करेंगे उस cancer one है तो lambda निकालो तो करते है dot product तो a vector तो यह हो गया i cap plus j cap plus k cap और dot करना है इसका unit vector तो unit vector कैसे निकालते है vector upon उसका magnitude तो two plus lambda i cap plus six j cap minus two k cap upon में उसका magnitude तो magnitude क्या हो जाएगा two plus lambda का square plus six का square 36 plus minus two का square four आईए किसके equal है one k dot करते हैं तो one को इससे multiply करेंगे तो two plus lambda one को इससे multiply करेंगे तो six one को इससे multiply करेंगे तो minus का two upon में under root of यह इधर ही बहुत देते हैं यह इसको इधर बहुत देते तो यह किसके equal हो जाएगा equal to under root of two plus lambda का square plus में 40 तो यहां से क्या जागे टू से two कर जाएगा दोनों तरफ स्क्वारिंग कर देंगे तो lambda plus six का square आई इसका root खतम हो जाएगा two plus lambda का square plus में 40 यह बहुत जाएगा लैमडा square plus 36 plus में 12 lambda और यह हो जाएगा four plus lambda square plus में four lambda plus में 40 lambda square से lambda square cancel out हो जाएगा यह इधर आके हो जाएगा eight lambda is equal to यह 44 इधर आके हो जाएगा eight लैमडा की वैलू आ जाएगी one देखें नेक्स question बहुत ही प्यारा सा question इत्में बोला है ए वैक्टर और बी वैक्टर दोनों unit square निकालते हैं यह क्या हो जाएगा eight magnitude का square प्लस बी के magnitude का square प्लस टू एवैक्टर डॉट बी वैक्टर यह आ जाएगा तो यहां से आ जाएगा फिर से एवैक्टर प्लस बी वैक्टर के magnitude का square is equal to unit vector तो यह हो जाएगा one यह भी one आ इसका dot product खोल देते तो क्या जाएगा two ab cos theta फिर से आ जाएगा a vector plus b vector के magnitude का square यह हो जाएगा two plus यहां तो one one हो जाएगा क्योंकि a और भी unit vector तो यह हो जाएगा two cos theta तो a vector plus b vector के magnitude का square two common ले लेंगे one plus में cos theta और यह two इधर चलाएगा तो यहां पे आजाएगा हमारा one by two a vector plus b vector के magnitude का square इधर क्या बचेगा one plus cos theta one plus cos theta में half angle formula लगाएंगे two cos square theta by two two इधर चलाएगा तो cos square theta by two किसके equal हो जाएगा one by four a vector plus b vector के magnitude का square अब under उटे लेंगे तो cos theta by two कितना हो जाएगा one by two और यह square से root से square आटेगा a vector plus b vector यही proof करना था देखें